अमेरिकी फेड की अहम बैठक के बाद दुनिया भर के बाजारों में है कमजोरी का माहौल और गैप से नीचे खुलने के बाद क्या भारतीय बाजार रिकवर करेंगे या फिर और फिसलेंगे। 18,000 के ऊपर टिकने के बाद अब आज शुरुआत 18,000 के नीचे, इसके बाद के एक्शन पर एक्सपायरी के दिन रहेगा पूरा का पूरा एक्शन। स्वागत है आप सबका Share Bazaar Live में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi और आज मैं शो में उदयपुर से
और मुंबई स्टूडियो से मैं हूं दीपांशु भंडारी। डिस्टेंस उदयपुर मुंबई का जरूर है, बट पूरी एनालिसिस रोज की तरह पूरा विश्लेषण, स्ट्रैटेजी, डेटा अनिल जी समझाने के लिए तैयार हैं। और बड़ा इवेंट हमारे सामने आ चुका है सर, हो चुका है, उसका इंपैक्ट आपसे समझना है। तो पहले तो बताएं आज के ट्रिगर्स क्या कह रहे हैं।
दीप, ट्रिगर्स वही है, बिल्कुल अमेरिका से आते हुए दिखे हैं। उम्मीद के मुताबिक फेड ने ब्याज दरें पॉइंट सेवन फाइव परसेंट यानी कि पौन परसेंट बढ़ाई है, आम, लेकिन बढ़ोतरी आगे भी जारी रहेगी, ये भी पूरे पूरे संकेत दिए हैं। और उसी के बाद अमेरिकी बाजारों में कमजोरी होती हुई दिखी है। ऊपरी स्तरों से लगभग 900 पॉइंट लुढ़का है डाउ और बंद हुआ है 500 पॉइंट से ज़्यादा गिरकर। Dollar इंडेक्स बढ़कर आया है, 112 के ऊपर निकलता हुआ दिख रहा है, आ, उसका भी असर है। लेकिन आ, अमेरिका से हटकर आज हिंदुस्तान में भी एक बड़ा दिन है और वो है आज एमपीसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की एक अहम बैठक है, स्पेशल बैठक है, अतिरिक्त बैठक है। देखते हैं उस बैठक में सिर्फ चर्चा होती है या फिर कोई एक्शन भी हो जाता है, उसका भी पूरा विश्लेषण हमें करना है। और इसके अलावा विश्लेषण करेंगे आज आने वाले नतीजों का, कल बाजार बंद होने के बाद आए हुए नतीजों का, और दो और नए खिलाड़ी आज बाजार में उतरने की तैयारी में। जी हाँ, आईपीओ मार्केट एकदम गर्म है और दो बेहद इंटरेस्टिंग और बड़ी ब्रांड्स, एक हॉस्पिटल वाली मेदांता हॉस्पिटल वाली ग्लोबल हेल्थ और दूसरा भुजिया बनाने वाली कंपनी बीकाजी फूड्स, इन दोनों के आईपीओ आज खुल रहे हैं। इनका दोनों का विश्लेषण दीप मेरे लिए तैयार है मेरी तरफ से, तो आप जब कहेंगे आईपीओ में पैसे लगाने हैं या नहीं। और चूंकि आज दो आईपीओ हैं तो कोशिश ये करते हैं कि एक आईपीओ का विश्लेषण अभी कर लेते हैं और एक का विश्लेषण नौ बजे।
बिल्कुल सर, आज ऐसे ही करेंगे तो एक आईपीओ स्ट्रैटेजी के बाद साढ़े आठ बजे के आसपास डिस्कस कर लेते हैं और दूसरी आईपीओ नौ बजे। दोनों आईपीओ पर अनिल जी आपको सलाह जरूर देंगे, इसकी आप चिंता ना करें। बट आईपीओ मार्केट में तो एक्शन है, उससे ज्यादा एक्शन कल Global Markets में हुआ अनिल जी। जब हम हैंडओवर देकर गए थे तो सब कुछ ठीक ठाक दिख रहा था। फेड पॉलिसी में ऐसा क्या आ गया सर जो बाजार इतना गिरे? क्या कहा है चेयरमैन साहब ने?
दीप देखिए, सिंपल सी चीज़ है कि जो किया वो तो सबको पता था कि पौन परसेंट बढ़ना है, लेकिन और बढ़ोतरी की जो हम बात कर रहे थे कि शायद अब आधा से पौन परसेंट की ही गुंजाइश बची है, वो गुंजाइश अब बढ़ती हुई दिख रही है, क्योंकि फेड चेयरमैन का ये कहना है कि अभी भी महंगाई उनकी सबसे बड़ी प्राथमिकता है और ब्याज दरें बढ़ाने के लिए अगर उन्हें रिसेशन में जाना पड़े, ग्रोथ की बलि देना पड़े, तो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पहले महंगाई को नीचे लाना है, बहुत साफ साफ कह दिया। और उसके लिए कुछ समय अगर ग्रोथ और ख़राब होगी, रिसेशन में जाने का खतरा बनेगा, तो भी वो उसे आ, मानने के लिए, समझने के लिए और उसमें जाने के लिए तैयार है। क्योंकि जिस तरीके से फेड ने एक्शन अब तक लिया है और जिस स्पीड से महंगाई कम होनी चाहिए वो हो नहीं रही है, आपको हमको सबको पता है। कल ही हमने आंकड़े यूरोप के भी देखे थे, दस परसेंट के ऊपर आते हुए दिख रहे हैं। सो कहीं भी अभी तक एक वो मतलब जितना एक्शन हुआ है उसका रिजल्ट ही नहीं आ रहा, और वो आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं ना जब आप, मैं तो पूरी मेहनत कर रहा हूँ लेकिन कुछ हो नहीं रहा। फेड चेयरमैन की हालत वैसी है इस वक्त कि मैं तो चार बार घटा चुका हूँ, आई मीन चौथी बार तो अभी घटाई पौन परसेंट, पहले मैं तीन बार घटा चुका हूँ, उसके बावजूद देखिए तो घटी नहीं रही है। तो इसलिए वो थोड़े से डेस्परेट नजर आए, मतलब आ, मतलब क्या कहते हैं कि जिसको मतलब फ्रस्ट्रेट हो गए एकदम कि नहीं अब मुझे और बढ़ानी होगी तो बढ़ाऊंगा। प्रॉब्लम क्या है, ये महंगाई है, कोई आपके बैंक तो है नहीं या कोई आपकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन तो है नहीं कि आप डराएंगे, जोर से बोलेंगे तो वो डर जाएंगे। महंगाई तो जब आनी होगी, जैसे आनी होगी नीचे वैसे आएगी, और उसके लिए बहुत सारे कारण ऐसे हैं जो उनके हाथ में नहीं है। सिर्फ चालीस परसेंट महंगाई ऐसी है जो अमेरिका में कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट एक्टिविटीज़ से जो आती है, उसी पर फेड का कंट्रोल है। वहाँ ब्याज दरें आप बढ़ाएंगे तो वो आप पर असर डालेगा, लेकिन उसके अलावा जो महंगाई है उसमें काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट है, और जब तक ग्लोबल जियो पॉलिटिकल टेंशन कम नहीं होती तब तक ये कैसे घटेगी, ये चिंता की बात है। सो कल बाजारों ने जो रिएक्शन दिया और जो कल फेड की चेयरमैन साहब के भाषण के बाद, क्योंकि जब उन्होंने एक्शन लिया तब तो बाजार जोर से भागे, और उसके बाद जब उनको ढंग से समझा गया तो ये समझ में आया कि एक और बढ़ेगी, दूसरा जो टर्मिनल रेट यानी कि जहां जाके खत्म करेंगे महंगाई बढ़ाना, आई मीन सॉरी ब्याज दरें बढ़ाना, उसमें अभी थोड़ी और गुंजाइश है। और इसका मतलब क्लियर कट है, पहले तो महंग ब्याज दरें बढ़ाएंगे, बढ़ाने के बाद रुकेंगे और रुकने के बाद घटाएंगे। तो जो रुकने के बाद घटाने वाला मामला है ना, वो थोड़ा दीप और लंबा चलता हुआ दिखा। तो ये तीनों कारण ऐसे रहे जिसकी वजह से फेड चेयरमैन के बयानों के बाद अमेरिकी बाजार गिर भी गए और बाकी सब बाजारों में भी नुकसान हुआ।
हम्म तो ये जो तीन बड़ी बातें निकल कर आई हैं कि रेट्स और बढ़ सकते हैं, टाइटनिंग का खतरा इस समय अंडर टाइटनिंग का ज़्यादा ही, हमने ज़्यादा दरें नहीं बढ़ाई जब बढ़ा सकते थे, और साथ ही इन्फ्लेशन का दो परसेंट का टारगेट। अच्छा सर, इसके बाजार के लिए अब क्या मायने हैं? क्योंकि एक जो बाजार में मूड बना हुआ था इस पॉलिसी से पहले कि पिवट शब्द का इस्तेमाल किया जा रहा था, यानी कि कब अपने सोच विचार बदल सकते हैं, दिसंबर में कम कर सकते हैं, मार्च तक खत्म कर सकते हैं, क्या अब उस पर भी एक रीथिंक बाजार करेगा सर?
बिल्कुल करेगा और ये होता हुआ दिख भी रहा है दीप। और कल गिरने की एक बड़ी वजह यह भी थी कि जहां ब्याज दरें बढ़ाना रोकेंगे और जहां से कम करना शुरू करेंगे उसमें बड़ा वक्त है। और अभी भी आप देखिए अमेरिका में कल ब्याज दरें बढ़ने के बाद भी जो इन्फ्लेशन है और जो इंटरेस्ट रेट्स है उसमें फ़र्क अभी भी लगभग लगभग चार दशमलव दो प्रतिशत का फ़र्क है। यही फ़र्क इंडिया में आप देखेंगे तो सिर्फ डेढ़ परसेंट का बचा है। हमारे यहाँ इन्फ्लेशन साढ़े सात परसेंट के आसपास है, हमारी ब्याज दरें छः परसेंट के आसपास पहुँच चुकी है। तो हम अभी भी काफ़ी बेहतर हैं फेड के मुकाबले में। यूके के हाल तो बहुत ही ख़राब है, अभी भी उनके महंगाई में और ब्याज दरों में लगभग लगभग आठ परसेंट का फ़र्क है। यूरोपियन यूनियन में जाएंगे तो महंगाई पौने ग्यारह परसेंट है, ब्याज दरें सिर्फ डेढ़ परसेंट है, पता नहीं ये भगवान जाने क्या कर रहे हैं, सवा नौ परसेंट का फर्क है। सो रियल इंटरेस्ट रेट्स जो जिन्हें जिन्हें कहते हैं रियल इंटरेस्ट रेट का मतलब यह है कि जितनी आपकी महंगाई चल रही है और जितनी आपके सेंट्रल बैंक ने ब्याज दरें डिसाइड की गई है उसका डिफरेंस कितना है, वो डिफरेंस जितना कम हो उतनी आपकी इकोनॉमी और आपकी मॉनेटरी पॉलिसी बैलेंस्ड है। तो ज़्यादातर सेंट्रल बैंक ये चाहते हैं कि दोनों बराबर चले, है ना, कि महंगाई जितनी है उतनी ब्याज दरें रहे, उसका गैप कम से कम रहे। कभी कभार क्या होता है, आपको ग्रोथ बढ़ानी है तो फिर आप है ना ब्याज दरें जोर से कम कर देंगे, थोड़ा गैप वैप होगा तो भी चलेगा। कभी कभी क्या होता है, आपको महंगाई कम करना ज़्यादा ज़रूरी है और उस समय ग्रोथ कम भी हो जाए तो आप ब्याज दरें तेज़ी से बढ़ा लेते हैं। सो आई थिंक अभी भी अमेरिका में जगह है। सो uh, मेरे ख्याल से आ, जो चार परसेंट पर अभी ब्याज दरें आई है, पहले अंदाज़ा यह था कि सवा चार साढ़े चार परसेंट के आसपास आकर वो टर्मिनल रेट हो जाएगी। आई थिंक वो एक्सपेक्टेशन अब पाँच से सवा पाँच परसेंट की तरफ जाती हुई दिख रही है और ये बड़ी चिंता की बात है, यानी कि कुछ और बढ़ोतरी हो सकती है। और फेड का कहना साफ है, ज़्यादा भी बढ़ा सकते हैं, ज़्यादा देर तक के लिए भी बढ़ा सकते हैं, महंगाई कंट्रोल में आनी चाहिए। अब इसके साथ दीप एक एक और इंटरेस्टिंग चीज़ जो है वो है मार्केट का रिएक्शन। पहले ब्याज दरों पर फैसला आने के बाद अमेरिकी बाजार बढ़े और जब ये डिटेल्स आई तो उसके बाद अमेरिकी बाजार घटे। ऊपरी स्तरों से लगभग 900 पॉइंट डाउ लुढ़का है, ठीक है, डाउ डेढ़ परसेंट ही नीचे बंद हुआ है, नैस्डैक तीन परसेंट नीचे बंद हुआ है। अब आप बताइए, जिस तरह की कमेंट्री फेड चेयरमैन ने की, क्या उस हिसाब से डाउ का साढ़े पाँच सौ पॉइंट घटना ठीक है? मेरा जवाब है ना। अगर और कोई समय होता और अगर अमेरिकी बाजार कमज़ोर होते दीप, आराम से कल की फेड चेयरमैन की कमेंट्री पर अगर डाउ हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट भी लुढ़क जाता तो कोई बड़ी बात नहीं। दो बड़े कारण थे कल आ, आ, बड़ी गिरावट के। एक, इस बड़ी इवेंट में जाने के पहले अमेरिकी बाजार छः दिनों सात दिनों से लगातार मजबूत है, राइट। दूसरा, जितना फेड ने भला बुरा कहा कल, उतना पिछली दो पॉलिसी में नहीं कहा। पिछली दो पॉलिसी में वो थोड़े अकोमोडेटिव दिख रहे थे, इस बार तो उन्होंने मन की भड़ास पूरी निकाल दी, जितना खराब बोल सकते थे बोला। लेकिन उसके बावजूद मैं सरप्राइज इस बात को लेकर हूं कि अमेरिकी बाजार गिरे क्यों नहीं और ज़्यादा क्यों नहीं गिरे। और इस बात से सरप्राइज हूं कि आज फिर से डाउ फ्यूचर्स आपको गिरते हुए नहीं दिख रहे हैं, हरे निशान में दिख रहे हैं, लाल में नहीं। डॉलर इंडेक्स कोई बहुत भाग कर ऊपर नहीं आया, मुश्किल से आपका डॉलर इंडेक्स अभी भी 112 पर है, बॉन्ड यील्ड चार परसेंट के आसपास है। तो अमेरिकी बाजारों का रिएक्शन जो है वो जितना आना चाहिए उससे कम आया, ये सरप्राइजिंग है। या तो ये है कि मार्केट अपने आप को ये एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है ना, क्या फर्क पड़ता है, आधा परसेंट और बढ़ा लो, तीन महीने और ज़्यादा टाइम ले लो, उसके बाद कर देना। सो आई थिंक बाजारों ने रिएक्शन, अब मैं मैच्योर तरीका कहूँ नहीं कहूँ वो अलग अलग बात हो सकती है, लेकिन रिएक्शन बहुत लिमिटेड था, आ, इससे ज़्यादा हो सकता था। आराम से अगर हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट डाउन लुढ़क जाता तो इस कमेंट्री के बाद और स्पेशली इस रनअप के बाद किसी को आश्चर्य नहीं होता कि इस इतना बढ़िया रनअप देखने के बाद अगर इतना खराब बोल रहे हैं तो हज़ार पॉइंट तो बनता है। सो ऊपर से देखेंगे 900 पॉइंट है, लेकिन otherwise in real terms America में कमजोरी जितनी हुई वो काफ़ी कम है, रीजनेबल है और ये अमेरिकी बाजारों की ताकत को दिखा रहा है। न डाउ फ्यूचर्स ऐसे लुढ़के पड़े हैं, फ्लैट हैं। सो आई थिंक दीप, मुझे लगता है कि रिएक्शन जो हुआ है अमेरिकी बाजारों का वो बहुत सेंसिबली और कम हुआ है और वो कहीं ना कहीं अभी तक तो स्ट्रेंथ दिखाता है, ये मैं कह सकता हूँ।
तो इसे एक अच्छा संकेत ही फिर माना जाए सर कि उतनी गिरावट नहीं आई जितनी शायद बनती थी, और हमारे बाजार के लिए क्या मायने होंगे क्योंकि आज हमारी वीकली एक्सपायरी भी है।
अगर आप तेजी में तो उसे अच्छा संकेत ही मानना चाहिए। दीप, हमारे हमारे यहाँ जहाँ तक एक्सपायरी का सवाल है, जाहिर सी बात है आप अठारह हज़ार के लेवल के नीचे ट्रेड करना शुरू करेंगे तो थोड़ी आपकी समस्याएं बढ़ेंगी। आई एम श्योर कि थोड़ा बहुत कल हम हल्के हुए हैं, लेकिन उतने हल्के नहीं हुए हैं जितने कि अभी, तो आज थोड़ी बहुत लॉन्ग पोजीशन कम होगी। सो हम कमज़ोर होंगे, पैनिक नहीं होगा। मैं मार्केट पे आता हूं और कहां तक जा सकते हैं उस पर भी अपने पास बड़ा इंटरेस्टिंग फॉर्मूला क्या हो सकता है, लेकिन उससे पहले चूंकि आज की बात आपने की तो आज अपने लिए दो बड़े फैक्टर हैं। एक एक्सपायरी वाला फैक्टर है तो उसके हिसाब से थोड़ा ऊपर नीचे हम हो सकते हैं, थोड़ा कमज़ोर भी हो सकते हैं। पहले थोड़े गैप से नीचे खुलेंगे, लॉन्ग पोजिशन के स्टॉप लॉस ट्रिगर होंगे, फिर निचले स्तरों से रिकवरी और खरीदारी आएगी, शॉर्ट कवरिंग होगी। वो किन लेवल से क्या होगी वो अगले सवाल में मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले मेरे लिए एक्सपायरी से ज़्यादा बड़ा ट्रिगर आज के लिए जो है वो आरबीआई की एमपीसी की बैठक है। एक एडिशनल स्पेशल मीटिंग आज हो रही है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की। अब इस कमेटी की बैठक में क्या होगा ना मुझे पता है ना आपको पता है। क्या इस बात पर चर्चा होगी कि महंगाई जो बढ़ी हुई इसको काबू में कैसे लाया जाए? जी हाँ होगी। चर्चा के साथ क्या एमपीसी आज कोई एक्शन लेगा? अगर एमपीसी फेड की पौन परसेंट की दरों को देख ले, वो तो एमपीसी क्या सबको पता था कि बढ़ने वाली है, लेकिन उसके बाद अगर आज कोई ऐसा एक्शन हो जाता है ब्याज दरें बढ़ाने का, तो हमारे बाजार की बैंड बजने वाली है। सो, मुझे फेड से डर नहीं है। फेड ने क्या किया, आज की इवेंट बहुत इंपॉर्टेंट है आरबीआई की तरफ से। अगर आरबीआई अगली पॉलिसी के पहले ही आज एमपीसी की बैठक में ये फैसला लेता है कि हमें आधा परसेंट, पौन परसेंट, पाव परसेंट, जो उनकी मर्जी हो, अगर बढ़ानी है ब्याज दरें, पौन तो खैर क्या ही बढ़ाएंगे, अगर आज ब्याज दरें बढ़ाते हैं तो उसके लिए बाजार तैयार नहीं है। सो आज का दिन हमें शांति से निकालना जरूरी है, ठीक है। फिर निकल गया, एमपीसी निकल गई, कल हम शेयर हो जाएंगे, कल हमें पता है कि हमें क्या करना है। सो मैं एक्सपायरी तो ठीक है, महीने में चार आती है, कोई खास फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एमपीसी की अगर स्पेशल बैठक हो और उस स्पेशल बैठक में खाली चर्चा करके एक मामला डिस्कस करके जैसे कि भाई हाँ, हाँ मामला ठीक नहीं है, इन्फ्लेशन जो है अभी कम आने में टाइम लगेगा, लेकिन हमारे यहाँ गैप खाली डेढ़ परसेंट का बचा है, हम ठीक है, अब इससे ज़्यादा करेंगे टाइट तो हमारी ग्रोथ पे असर आएगा, हम दुनिया में फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, हमें ज़्यादा छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है, हम बैलेंस्ड है, इतना कह के छोड़ दे, वेल एंड गुड। लेकिन अगर आज एमपीसी में ब्याज दरें बढ़ाने पर कोई फैसला हो जाता है, होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता, तो वो हमारे लिए झटका है। तो मुझे आज का दिन कल के बाद और निकालना है, इसलिए आपको याद होगा हम लगातार कह रहे थे कि भाई ये हफ्ता ये दो बड़ी इवेंट निकल जाए उसके बाद डिसाइड करेंगे।
चलिए, तो बड़े इवेंट साथ ही आ गए, एक तो फेड पॉलिसी का रिएक्शन, दूसरा हमारी एमपीसी का बैठक। क्या कुछ सरप्राइज मूव्स आ सकती हैं? अभी तक तो ऐसे कोई संकेत मिले नहीं हैं। पिछली बार सरप्राइज हाइक में ज़रूर पहले पता चल गया था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली गवर्नर साहब की, अब तक वो नहीं आए, बट हम क्लोजली इसे ट्रैक जरूर करेंगे थ्रू द डे, और जो जो अपडेट आएंगे सबसे पहले आपको Zee Business पर ही मिलेंगे। चलिए सर, तो ये सारे फैक्टर्स जो आज इन्फ्लुएंस कर सकते हैं बाजार को, ये तो हमने समझ लिए। बाजार की चाल आज कैसी रहेगी, डेटा क्या कह रहा है, संकेत क्या कह रहा है, ये बताइए सर।
दीप, ये आज प्रेस कॉन्फ्रेंस का कोई समय आया है गवर्नर साहब का, कितना बजे करेंगे अंदाज से कुछ?
नहीं सर, अभी तक अभी तक तो कोई अपडेट नहीं आया। कॉन्स्टेंटली उसको ट्रैक जरूर कर रहे हैं सर, अब तक तो कोई अपडेट नहीं है।
इसमें दो चीज़ें, आपको लग रहा होगा सुबह सुबह मैं डराने की बात कर रहा हूँ कि अरे फेड निकल गया, अब अनिल जी फेड के बाद आरबीआई से भी आप डरा रहे हो। सो <laughs> मैं डरा नहीं रहा, सावधान कर रहा हूँ, और सावधान करना इसलिए जरूरी है, हो सकता है कुछ भी ना हो, उसकी संभावना है। See, think for the best, prepare for the worst, correct.
absolutely
और क्यों? आमतौर पर आरबीआई जब पॉलिसी लाता है तो पॉलिसी के पहले तीन दिनों तक एमपीसी की बैठक चलती है, बराबर है, आपको पता है तीन दिन की बैठक होती है और तीसरे दिन पॉलिसी आती है, मॉनेटरी पॉलिसी, करेक्ट। सो ये वाली बैठक सिर्फ आज की है, करेक्ट, एक दिन की है। सो जाहिर सी बात है सुबह बैठक शुरू भी करेंगे तो दो चार घंटा तो डिस्कशन होगा करेगा, फिर दोपहर तक शाम तक अगर कुछ आएगा तो आएगा। सो ज़रूरी नहीं कि एक ही दिन की बैठक में हो सकता है तुरंत फैसला ले ले, ब्याज दरें बढ़ा दे, पूरी संभावना है ना भी बढ़ाए, लेकिन सवाल ये नहीं कि वो बढ़ाते नहीं बढ़ाते, सवाल ये कि हमें सावधान रहना है। आपको अपनी पोजिशनिंग उस हिसाब से करनी है कि आपको कहीं कोई रिस्क ना हो। अब रहा सवाल, जो सवाल हमारी पोजिशनिंग मार्केट की कैसे करनी है। दीप, तीन दिनों से हम एक बात कर रहे हैं लगातार, कल भी की थी, फेड की मीटिंग के बाद एक जगह जो खाली है गैप, वो हमें फिल करना है। और वो मैं ब्रॉडली मैंने आपको कहा था 17,825 से 17,900 की रेंज एक जगह खाली छूटी हुई है, एक बार हमें वहाँ पर आना है और आज या कल के अंदर वहाँ आने के लिए परफेक्ट टाइम है। सो आई थिंक गैप से नीचे खुलने के बाद प्रिसाइजली सत्रह आठ सौ पैंतीस सत्रह नौ सौ होता है, राउंड फिगर में सत्रह आठ सौ पच्चीस या सत्रह आठ सौ से सत्रह नौ सौ की रेंज ले ले, वहाँ तक हम आ जाएंगे, हेल्दी करेक्शन हो जाएगा और फेड ने जो ब्याज दरें बढ़ाई और जो गंदा गंदा बोला है वो वहाँ पर डिस्काउंट हो जाएगा। अब ध्यान से सुन लीजिएगा, फेड ने जितना भी खराब बोला है, जो कुछ भी कहा है, जो कुछ भी किया है, वो सत्रह आठ सौ पच्चीस सत्रह नौ सौ की रेंज में Nifty पर आने पर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। प्लस आज की एक्सपायरी भी आपकी वहां पर एडजस्ट हो जाएगी। अगर आरबीआई कुछ खराब करता है तो हम सत्रह आठ सौ के नीचे जाकर गिरेंगे और अगर आरबीआई आज कुछ भी खराब नहीं करता तो हम वहीं पर रुक जाएंगे और हमारा तेजी का जो ट्रेंड है वो बरकरार रहेगा। क्लियर है? कॉन्फिडेंस आ गया दीप?
बिल्कुल सर, एब्सोल्युटली। और आपने जो सिनेरियो वो भी अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया कि क्या होगा <laughs> अगर ए होता है या फिर बी होता है। चलिए सर, तो पूरा सेटअप अब समझने का समय आ गया है। बताएं सर, आज के संकेत क्या कह रहे हैं?
एक चीज और कहूंगा, पैनिक मत करना आज, कोई डरने घबराने की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है।
हाँ।
ऐसा, हाँ, ऐसा नहीं कि नीचे गैप से खुलेंगे तो बहुत पैनिक होगा। पैनिक होगा तो आरबीआई से होगा, फेड से नहीं होगा, ये ध्यान में रख लीजिए। और अगर पैनिक अमेरिका ने नहीं किया तो आप क्यों कर रहे हैं, करेक्ट? तो मेरा ये मानना है गैप से खुलने के बाद अगर हम सत्रह आठ सौ पच्चीस सत्रह नौ सौ की रेंज में आ जाते हैं तो वहाँ रुक जाएंगे, वहाँ पर शॉर्ट कवरिंग भी होगी, हल्की फुल्की खरीदारी भी होगी, रिस्क आरबीआई की रहेगी, जो मैं आपको बार बार बोल बोल के रिपीटेशन की कॉस्ट पे इसलिए बोल रहा हूँ। क्या होता है कई बार चार पांच बार बोल दो ना, रट्टा लगवा दो तो फिर ध्यान में रहता है। दिन भर जब आप ट्रेड करोगे ना तो दिमाग में पीछे रहेगा, हाँ आरबीआई की मीटिंग चल रही है, गवर्नर साहब मीटिंग कर रहे हैं, वो ध्यान में हर वक्त रहना चाहिए। आप लेने या बेचने का कोई भी सौदा करो, ये दिमाग में रहना चाहिए। कुछ ना हुआ, निकल गया इवेंट, बढ़िया बात है, नहीं तो फिर आपको सावधानी उस हिसाब से रखनी। ग्लोबल संकेत आज के लिए नेगेटिव साइड पर है, एफआईएस के संकेत न्यूट्रल साइड पर है, घरेलू फंड्स के संकेत नेगेटिव साइड पर है, वायदा कारोबार के संकेत न्यूट्रल है, सेंटिमेंट न्यूट्रल है, नेगेटिव नहीं है। पॉजिटिव इसलिए नहीं कि फेड गिर, फेड की बैठक के बाद अमेरिका गिरा है, नेगेटिव इसलिए नहीं कि एक दिन की गिरावट से हम नेगेटिव नहीं हो जाते। ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव बना हुआ है। काफ़ी लोग मुझे बोल रहे थे आपका तो ट्रेंड कभी नेगेटिव ही नहीं हो रहा। अरे भाई नेगेटिव होने का लेवल तोड़ेगा तब तो होगा ना। सो पहले पॉजिटिव से न्यूट्रल होगा, न्यूट्रल से नेगेटिव होगा। न्यूट्रल भी कब होगा वो भी मैं आपको बता दूं। जब तक सत्रह चार सौ के ऊपर है Nifty पर, हम उसके नीचे जाकर बंद नहीं होते, तब तक ट्रेंड पॉजिटिव ही रहने वाला है। सत्रह चार सौ के नीचे बंद होने पर ही मैं ट्रेंड को पॉजिटिव से न्यूट्रल करूंगा, तब तक तो पॉजिटिव जोन में है, लिख के रख लीजिए। अब आइए आज के लेवल्स दे दूं।
सत्रह हज़ार आठ सौ पैंतीस, सत्रह हज़ार नौ सौ मेरे लिए सपोर्ट जोन है और मुझे लगता है इस जोन को हम रेस्पेक्ट करके होल्ड करने की कोशिश करेंगे। इसके नीचे जाने की चांस कम है, लेकिन मैं एक्सपायरी का दिन है, फेड की बैठक है, आरबीआई की पॉलिसी, एमपीसी की पॉलिसी नहीं कहूँगा, माफ़ कीजिएगा, एमपीसी की बैठक है, इतनी सारी इवेंट के बीच में मैं ओवर कॉन्फिडेंट कभी नहीं होता, इसलिए इसके ठीक नीचे सत्रह सात सौ पच्चीस से सत्रह आठ सौ की वो रेंज है जो आपके लिए मजबूत खरीदारी की जगह का काम करेगी। ऊपर अठारह हज़ार, अठारह हज़ार पचहत्तर हल्की फुल्की रुकावट की जगह, बाहर निकलने पर अठारह एक सौ पच्चीस, अठारह एक सौ पचहत्तर यहाँ पर फिर से पहुँचे, आराम से दिल खोल के बिकवाली कीजिए पिछले दो दिनों की तरह जहाँ हमने अठारह एक सौ पचहत्तर के आसपास स्टॉप बनाया है। बैंक Nifty चालीस सात सौ पचहत्तर, चालीस आठ सौ पचास पहला सपोर्ट जोन है, इसके ठीक नीचे चालीस पाँच सौ पच्चीस, चालीस छः सौ पचास तक जाने की कोशिश बैंक Nifty की हो सकती है और आई थिंक वहाँ पर होल्ड करना चाहिए, क्योंकि हमने एक चालीस छः सौ पचास के ऊपर ही एक बढ़िया ब्रेकआउट दिया था, चालीस पाँच सौ के ऊपर हम बंद नहीं हो पा रहे, तो आई थिंक ये सवा सौ डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज जो है ये मजबूत सपोर्ट का काम कर लेगी। हायर साइड पर अब थोड़ा सा मामला गड़बड़ है क्योंकि हम बार बार है ना इकतालीस हज़ार तीन सौ के आसपास आकर अटक रहे हैं, तो पहला हायर जोन आज के लिए इकतालीस दो सौ, इकतालीस तीन सौ रहेगा। इसके ऊपर इकतालीस चार सौ पच्चीस, इकतालीस पाँच सौ पच्चीस मजबूत सप्लाई की जगह है, तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सेल जोन है। दीप, आज एक इंटरेस्टिंग चीज़ जो दिख रही है Nifty में, दोनों ही स्ट्रॉन्ग बाय जोन भी निकल कर आ रहा है, स्ट्रॉन्ग सेल जोन भी निकल कर आ रहा है। बैंक Nifty में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, लेकिन बैंक Nifty में ऊपर में स्ट्रॉन्ग सेल जोन भी निकल कर आ रहा है। तो ये जो रेंज है इसमें मार्केट आए तो आपको एक्शन जरूर लेना है। जहां भी स्ट्रॉन्ग जोन लिखा होता है ना, उस रेंज में वो एक्शन लेना ही चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अठारह एक सौ पच्चीस, सॉरी, सत्रह सात सौ पच्चीस, सत्रह आठ सौ स्ट्रॉन्ग बाय जोन है। अब उस रेंज में आने पे छोड़ना नहीं, उस समय मूड माहौल कैसा भी हो वहाँ एक बार तो लेना ही लेना चाहिए। तो ये आपके सारे जोन हो गए। अब मैं आपको सपोर्ट लेवल दे दूं, Nifty पर अठारह हज़ार के नीचे शुरुआत करेंगे, सत्रह नौ सौ पचहत्तर और सत्रह नौ सौ दो छोटे लेवल हैं, सत्रह आठ सौ पैंतीस, सत्रह आठ सौ पंद्रह दो मीडियम लेवल है, सत्रह सात सौ पचासी और सत्रह सात सौ पैंतीस। आप भी सोचेंगे कि ये सारे ऐसे आड़े टेढ़े लेवल पच्चीस सौ पचास पॉइंट में रहते हैं। तो दीप एक चीज़ मैं बताऊं, मुंबई में और मुंबई के बाहर जगह में बहुत एक बड़ा फ़र्क है, और मुझे नहीं पता आप बाहर जाते हैं तो आप ये ऑब्जर्व करते हैं, नोटिस करते हैं, मतलब मुंबई में रहते हैं तो हमेशा एक ये फीलिंग रहती है कि टाइम ही नहीं है, बहुत सारा काम है, मतलब हमेशा बिजी बिजी बिजी।
हाँ। एब्सोल्युटली।
और बाहर आते हैं तो है ना, मुंबई के बाहर स्पेशली जब मैं राजस्थान, ऐसा लगता है टाइम ही टाइम है, दुनिया भर का समय है, मतलब फुर्सत ही फुर्सत है, कोई काम नहीं है, और मतलब एकदम फ्री फ्री फील करते हैं, स्ट्रेस फ्री, दिमाग में जोर कम है ना, आ, तो वहाँ पर आराम से खूब टाइम मिलता है लेवल निकालने का। <laughs> तो इसलिए मैंने ये सारे लेवल है ना आराम से बैठ के एक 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 राउंड फिगर में देने के बजाय एग्जैक्टली वाले निकाले। तो इसके पीछे राज ये है जो मैंने आपको बता दिया। एक्चुअली मतलब ऐसा लगता है कि मतलब वहाँ मुंबई में रात को दस कब बज जाती पता ही नहीं चला, यार रात को दस बजते ऐसा लगा ओह दस बज गए, वैसा वाला फील है।
मुंबई तो कभी पता नहीं, रुकती नहीं सोती नहीं है। एनीवे Nifty हायर लेवल्स 18,025, 18,050, 18,075, हर 25-25 पॉइंट पे यहाँ पर रुकावट है। उसके बाद अठारह एक सौ पच्चीस, अठारह एक सौ पचास और अठारह एक सौ पचहत्तर, यहाँ भी हर 25 पॉइंट पर ऊपर रुकावट। तो तीन छोटे लेवल, तीन मीडियम लेवल। बैंक Nifty इकतालीस हज़ार, चालीस आठ सौ पचास दो छोटे लेवल, चालीस सात सौ पचहत्तर और चालीस सात छः सौ पचास दो मीडियम लेवल, चालीस पाँच सौ पच्चीस और चालीस तीन सौ पचहत्तर की जरूरत नहीं, ऐसे ही लिख दिया एकेडमिक पर्पज से। हायर साइड पर बैंक Nifty इकतालीस एक सौ इकतालीस एक सौ पचहत्तर, इकतालीस तीन सौ इकतालीस चार सौ पच्चीस मीडियम लेवल है, इकतालीस चार सौ पचहत्तर से इकतालीस पाँच सौ पच्चीस बड़े लेवल है। सो बेसिकली इकतालीस तीन सौ से इकतालीस पाँच सौ की रेंज सप्लाई जोन है ऊपर की तरफ बैंक Nifty में। जी दीप,
सारे लेवल्स, पूरी स्ट्रैटेजी सामने है और जैसा अनिल जी ने कहा वक्त मिला है तो सारे लेवल्स एक्यूरेटली निकल कर आ रहे हैं to the last decimal. Data जरा समझाएं सर, एफआईएस की पोजीशनिंग क्या कह रही है, पुट कॉल रेशियो से क्या समझना है?
लॉन्ग है बहुत सारे एफ आई पैंसठ परसेंट, गलत टाइम पे अठारह हज़ार के ऊपर लॉन्ग है, लेकिन ऐसे कोई खास दिक्कत वाली बात है नहीं। हाँ, पुट कॉल रेशियो जरूर कल हल्का होके आया, ये एक अच्छी बात है कि बड़ी इवेंट में जाने के पहले आ, बैंक Nifty पर एक तेरह पर है, बैंक Nifty पर पॉइंट सेवन फाइव पर है, अच्छे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। विक्स तीन परसेंट बढ़कर आया है, जो कि इतना तो बनता है। स्टॉप लॉस दे दूं, अब स्टॉप लॉस में दीप दो चीज़ें। कल हमने सत्रह नौ सौ पचहत्तर का स्टॉप लॉस दिया था इंट्राडे और क्लोजिंग बेसिस पे, करेक्ट? कायदे से तो वो स्टॉप लॉस होता है लॉन्ग साइड पर, अब आप खुलेंगे उसके नीचे। सो अगर आपको बड़ा स्टॉप लॉस रखना है इंट्राडे में तो सत्रह आठ सौ का रखो और छोटा रखना है तो सत्रह नौ सौ पचहत्तर का, आपकी इच्छा पर आपको क्या रखना। क्लोजिंग अब अठारह हज़ार के नीचे आज होती है तो थैंक यू कर लेना, क्योंकि तीन दिन से आप अठारह हज़ार को ऊपर दे रहे हैं क्लोज, अब अठारह हज़ार के नीचे बंद होता है तो डिसिप्लिन के तौर पर आपको पोजीशन कम कर लेनी है। सो सत्रह नौ सौ पचहत्तर अठारह हज़ार जो आपकी मर्जी करे, पाँच पच्चीस पॉइंट आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि आपको एक दिन और चांस लेना नहीं लेना। तो अठारह हज़ार क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस क्लियर कट है। इंट्राडे वाले स्टॉप लॉस में आपको छूट है, सत्रह नौ सौ पचहत्तर अठारह हज़ार रखना है या गैप से खुलने के बाद अठारह हज़ार रखना आपकी इच्छा पर। Bank Nifty intraday stop loss चालीस सात सौ पचहत्तर है, जिनको छोटा रखना है वो चालीस इकतालीस हज़ार का भी रख सकता है। क्लोजिंग जरूर अगर आपको इकतालीस हज़ार के नीचे अब मिलती है, तीन दिनों से आपको इकतालीस हज़ार के ऊपर क्लोजिंग मिल रही है, तीन चार दिनों से ज़्यादा इनफैक्ट, सो अगर चालीस नौ सौ पचास या इसके आसपास क्लोजिंग मिले तो आपको लॉन्ग पोजीशन कम कर लेनी है। शॉर्ट साइड पर वही दो दिनों का हाई है आपका अठारह एक सौ पचहत्तर, सो अगर इसके ऊपर निकल कर टिके तो आपको शॉर्ट काट लेनी है, इंट्राडे भी और क्लोजिंग भी। बैंक Nifty इकतालीस पाँच सौ पच्चीस इंट्राडे भी क्लोजिंग भी, ये आपके लिए स्टॉप लॉस है। इसको चाहें तो आप छोटा भी कर सकते हैं Nifty और बैंक Nifty के स्टॉप लॉस को। बैंक Nifty का क्लोजिंग स्टॉप लॉस इकतालीस तीन सौ भी रख सकते हैं और Nifty का क्लोजिंग स्टॉप लॉस आप अठारह एक सौ पचास भी रख सकते हैं। तो अब अठारह एक सौ पचास रख ही रहे तो पचास पॉइंट और सही, अठारह दो सौ। जी दीप।
ओके, तो ये है आपके लिए मौजूदा पोजीशंस और वहां पर आपके स्टॉप लॉसेस। अब नई पोजीशंस की बात करते हैं सर, बताएं क्या करना है आज?
Nifty शॉर्ट करने की राय है, अगर बहुत गैप से ना खुले, दिख रहा है अब कम खुले, समझो सौ सवा सौ ही खुले, ठीक है ना, तो आप 18,200 को स्टॉप समझिए, बेचिए, चांस मिलेगा नहीं। अगर गैप से खुला तो नोट करके रख लीजिए, नहीं तो कोई खास बात नहीं, ऐसा ज़रूरी भी नहीं है। सत्रह हज़ार नौ सौ पचहत्तर, सत्रह नौ सौ, सत्रह आठ सौ पैंतीस, ये तीन विजिबल लेवल है। इसके बाहर के आगे के लेवल वो एम्बिशियस लेवल है, शायद ना आए, खाली नोट करके रख लें। इनकेस समझो भाई डाउ फ्यूचर आपका 200 निकल जाए फॉर एग्जाम्पल, तो फिर आप नीचे के लेवल सोचोगे सत्रह हज़ार आठ सौ पंद्रह, सत्रह सात सौ पचासी और सत्रह सात सौ पैंतीस, ये फाइनल लेवल आपके लिए बनकर आएंगे। खरीदना है सत्रह आठ सौ पच्चीस, सत्रह नौ सौ की रेंज में पक्का खरीदना है। स्टॉप लॉस थोड़ा सा दूर का दे रहा हूँ सत्रह सात सौ का। आज की स्ट्रेटेजी में दीप सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी ये है, सत्रह आठ सौ पच्चीस, सत्रह नौ सौ इस रेंज में खरीदने की राय, सत्रह सात सौ का स्टॉप लॉस, सत्रह नौ सौ पचहत्तर, अठारह हज़ार पच्चीस दो छोटे लेवल, अठारह हज़ार पचास, अठारह हज़ार पचहत्तर मीडियम लेवल, अठारह एक सौ पच्चीस, अठारह एक सौ पचास बड़े लेवल के तौर पर ये लेना है। ये सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी है, अगर इस रेंज में आता है तो चांस लेना चाहिए। अब आइए बैंक Nifty शॉर्ट करना है, इकतालीस पाँच सौ के ऊपर का स्टॉप लॉस होगा, इकतालीस पाँच सौ पच्चीस का टारगेट, इकतालीस हज़ार चालीस आठ सौ पचास दो छोटे टारगेट, चालीस सात सौ पचहत्तर, चालीस छः सौ पचास मीडियम टारगेट और चालीस पाँच सौ पच्चीस का फाइनल टारगेट। बड़े गैप से ना खुले, इकतालीस हज़ार के आसपास मौका मिल जाए तो वहाँ बेचिए, इसके नीचे तो फिर नहीं बेचना है। लेने की राय एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए चालीस छः सौ पचास से चालीस आठ सौ, आठ सौ पचास की रेंज तक आप ले सकते हैं। आठ सौ पचास से मूड बना सकते हैं, आठ सौ के आसपास पहला आप एक्शन ले सकते हैं खरीदारी का। 650 आए तो थोड़ा और ऐड कीजिए। स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस चालीस पाँच सौ का होगा। है अच्छी स्ट्रेटेजी, लेकिन एग्रेसिव ट्रेडर्स इसलिए लिखा है दीप, उसकी रीज़न है कि आरबीआई की पॉलिसी और उस पॉलिसी के लिहाज से बैंक Nifty पर ज़्यादा असर होता है अगर किसी तरह का आरबीआई कोई एक्शन लेता है तो। इसलिए बिना स्टॉप लॉस के बैंक Nifty को आज आपको ट्रेड नहीं करना है। हो सकता है आरबीआई अगर कोई एक्शन ले ले तो आपको बैंक Nifty ज़्यादा गिरता दिखेगा, हो सकता है अगर आरबीआई कोई एक्शन न ले और आज रात को अमेरिका फ्लैट बंद हो जाए, हल्के हरे निशान में बंद हो जाए, पचास सौ ऊपर नीचे हो जाए, तो कल हम गैप भी दिखा सकते हैं, राइट। सो दिन में और डिसाइड करेंगे क्या करना है कल के लिए, बट ये सारी चीज़ें हैं जो ध्यान में रख के आज आपको ट्रेड करना है। सो आज आपको बहुत सारी चीज़ों से निपटना है। फेड का जो एक्शन हो गया उससे, आरबीआई का जो हो सकता है प्रोबेबली उससे, प्लस वीकली एक्सपायरी से, ठीक है ना। तो इसलिए बहुत सावधानी से आज पूरा दिन निकालें। चालीस पाँच सौ स्टॉप लॉस होगा, चालीस हज़ार नौ सौ इकतालीस हज़ार पच्चीस दो छोटे टारगेट, इकतालीस एक सौ इकतालीस एक सौ पचास दो मीडियम टारगेट, इकतालीस दो सौ से इकतालीस तीन सौ बड़े टारगेट के लिए करनी है खरीदारी। जी दीप।
ओके, तो ये है आपके लिए सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स। अग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए भी मौका है, बट ध्यान रखेगा स्पेशली आज बैंक Nifty की चाल पर। बैन लिस्ट डबल हो गई, जैसे हम कल बात भी कर रहे थे, पीएनबी बैन में है और एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस की एंट्री हो गई, तो दो स्टॉक्स आज बैन में है, एलआईसी हाउसिंग और साथ ही पीएनबी। डेटा के लिहाज से देखें सर, एफआईएस का लगातार सपोर्ट आ रहा है बाजार में। कल फ्यूचर्स में थोड़ी बिकवाली करी है, बट कैश में भी ठीक ठाक खरीदारी कल भी करी है सर।
कल के डेटा थोड़े से कमजोर है दीप हाल ही के दिनों के, और कमजोरी में कोई खास बात भी नहीं। देखिए देखिए पैंसठ परसेंट के ऊपर एफ आई इंडेक्स पे लॉन्ग है और इतनी बड़ी इवेंट है, एक तरफा तेजी हुई है, तो थोड़ा हल्का करना बनता है, समझदारी का काम किया है। मतलब उसको आप ये मत देखो कि मूड खराब है बेच रहे, हल्के होके गए और वो सही था। तो 1435 करोड़ की खरीदारी कैश में है, बढ़िया है। सामने लगभग लगभग पूरी सप्लाई उतनी लोकल फंड ने दी, तेरह सौ अठहत्तर करोड़ की उनकी बिकवाली एफ एन ओ में आई है। इंडेक्स कितना बेचा है मुश्किल से 630 करोड़, और उनमें भी आप इंटरेस्टिंग देखिए, अंदर जाके देखिएगा, डेटा बहुत इंटरेस्टिंग है। इंडेक्स फ्यूचर्स में लॉन्ग पोजीशन भी कम की और शॉर्ट पोजीशन भी कम की है, यानी कि ओपन इंटरेस्ट दोनों में घटाया है। सो फ्रेश पोजीशन नहीं बना के गए, बड़ी इवेंट के पहले शॉर्ट भी काटा है लॉन्ग भी काटा है, विच इज फेयर. बारह सौ चौबीस करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स थोड़े बेचे, ठीक है, कोई खास बात नहीं, तो इसलिए मैंने न्यूट्रल रखे हैं एफ आई एस के डेटा, न पॉजिटिव साइड पे न नेगेटिव। अब आइए bank Nifty, sorry sorry F N O data अठारह हज़ार, ये मेक और ब्रेक लेवल है। आपको आज जो कमजोरी गिननी है अठारह हज़ार से गिननी है। अठारह हज़ार के पुट पर चौहत्तर लाख शेयर हैं, राइट। सो अठारह हज़ार के नीचे जब तक है आप थोड़े ख़राब है, अठारह हज़ार के आसपास होल्ड करते हैं। सत्रह नौ सौ पचहत्तर अठारह हज़ार पच्चीस की रेंज है, वो टाइम पास वाली होगी ऊपर की तरफ, और नीचे की तरफ वही सत्रह आठ सौ पच्चीस सत्रह नौ सौ की रेंज सपोर्ट के तौर पर काम करेगी। तो ब्रॉडली आप सत्रह आठ सौ पच्चीस अठारह हज़ार पच्चीस इस दो सौ पॉइंट की रेंज को ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। ये एफ एन ओ डेटा आपको बता रहे हैं। अठारह एक सौ अठारह दो सौ पर दबाकर कॉल राइटिंग हुई है, ये तो मजे करेंगे आज जो कॉल बेच के गए तो उनके लिए तो ठीक है, एक तो गैप खुलेगा उससे भी उनको फ़ायदा मिलेगा, और दूसरा ये कि प्रीमियम आज चूंकि एक्सपायरी है तो घटेगी। अब आज कौन सोचता है कि अठारह दो सौ के ऊपर बंद होगा, आज कौन सोचता है कि अठारह एक सौ के ऊपर हम बंद हो सकते, कोई नहीं ना। तो इसलिए जिन्होंने अठारह एक सौ अठारह दो सौ के कॉल बेचे उनके तो मजे हो गए, आज पैसे बन जाएंगे। और बेचे भी दबा कर हैं दीप, अठारह एक सौ के कॉल पर सत्तर लाख शेयर हैं, अठारह दो सौ के कॉल पर इकहत्तर लाख शेयर हैं, तो कॉल राइटर्स को आज फायदा होगा। बैंक Nifty इकतालीस हज़ार मेक और ब्रेक लेवल है, अठारह लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है, उसके नीचे हम खुलेंगे और देखते हैं वहाँ पर क्या होता है। यहाँ पर भी कॉल राइटिंग दबा कर हुई है, इकतालीस तीन सौ से इकतालीस पाँच सौ की रेंज, एक बड़ा कंजेशन जोन अब बन रही है, लाइफ टाइम हाई के आसपास आकर हम बड़ा अटक रहे हैं बैंक Nifty पर, इकतालीस पार करने की हिम्मत हो नहीं पा रही। सो इकतालीस तीन सौ इकतालीस पाँच सौ ऊपर क्लियर कट रुकावट की रेंज नजर आ रही है, इकतालीस हज़ार के नीचे खुलेंगे और उसके बाद देखते हैं क्या कुछ होता है। जी
तो चलिए, ये है आपके लिए सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स। एक्सपायरी का भी दिन है, ध्यान रखिएगा ट्रेड में। आ, कोई स्टॉक्स जो रेडार पर आए हैं अनिल जी? वैसे तो कल दो ही अर्निंग्स थी आ, खास।
कोई खास ऐसे है नहीं दीप, और अर्निंग्स में भी कभी एम एन एम फाइनेंस ठीक ठाक से हैं, कोई रिजल्ट ऐसे नहीं कि जिसका बहुत विस्तार से विश्लेषण किया जाए।
चलिए, तो वहां पर कोई नजर नहीं है, बट नजर है सर आईपीओ मार्केट पर, और दो दो आईपीओ आज खुल रही हैं। आ, जो मेदांता है उसकी आईपीओ के बारे में 9 बजे बात करेंगे, बट आज इस समय बीकाजी फूड्स की आईपीओ के बारे में आपसे पहले बात करना चाहूंगा। सर बताएं इस आईपीओ पर आपकी क्या राय है?
बीकाजी फूड ही क्यों दीप, पहले मेदांता क्यों नहीं?
आप उदयपुर में हो सर, खाने पीने की चीज़ है उदयपुर में, आप ही के एरिया की कंपनी है सर, तो पहले सोचा इसी से करेंगे शुरुआत।
खाने पीने की चीज़ों को हमेशा प्रायोरिटी पर। <laughs> चलिए बढ़िया है, बिल्कुल गोली खाते से भुजिया खाना ठीक है। <laughs> तो आ, आ, इसमें राय ये है कि लॉन्ग टर्म के लिए अप्लाई करें। आ, अच्छी कंपनी है। आ, जो कुछ अच्छी बात है पहले मैं आपको बता दूं, ब्रांड बहुत स्ट्रांग है। बीकाजी ब्रांड आपको हर एक प्रोविजन स्टोर के शेल्फ पे मिल जाएगी। टेस्ट लोगों का जाना पहचाना है, ब्रांड जानी पहचानी है। प्रमोटर्स, जैसा कल हम इंटरव्यू कर रहे थे मैनेजमेंट का, फोर्थ जनरेशन आ चुकी है इस बिजनेस में। सो एक लिगेसी है और एक्सपीरियंस है प्रमोटर्स का। तीसरी चीज़ है कि अब तक का ग्रोथ रिकॉर्ड जो है, इसका ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो बहुत इंप्रेसिव रहा है। काफ़ी बढ़िया ग्रोथ आई है कंपनी में अब तक लगातार, जो अच्छी रेट से कंपनी ग्रो कर रही है। और ये मार्केट भी ऐसा है, ये इंडस्ट्री भी ऐसी है जिसमें ग्रोथ भरपूर है। आ, मतलब आप सोचिए, मैं आपको बताऊं, हमारे बचपन के ज़माने में देखो, हम तो ऐसे लोग हैं, आ, मतलब मेरा आज भी मेरा खाना नमकीन के बगैर होता ही नहीं। मेरी टिफ़िन में हमेशा आपको नमकीन मिलेगी, घर पे खाना खाऊंगा तो। लेकिन होता ये था कि मेरे बचपन के वक्त हमने कभी पैकेज नमकीन खाई नहीं। हम जो जब भी जो भी राजस्थान में वो जानता है कि जहाँ लोकल जो नमकीन बनती वही बनी हुई आज बनी ताज़ा। अब वो ट्रेंड ही बदल रहा है। अब वो लोकल नमकीन से आप पैकेज वाली नमकीन में जो बड़ा शिफ्ट देख रहे हैं, रिटेल में जो बड़ा ट्रेंड बदल रहा है वो इस इंडस्ट्री में भी बदल रहा है। चाहे वो मिठाइयाँ हों, चाहे पैकेज ये नमकीन वाले आइटम्स हो, ये पापड़, ये सारी चीज़ें जो बनाते हैं, तो ये ये जो बदलाव हो रहा है इंडस्ट्री में, इससे ग्रोथ आगे भी बहुत ज़बरदस्त आएगी। आईपीओ के बाद ऑलमोस्ट जीरो डेट कंपनी होगी, डेट कोई है नहीं कंपनी पर रहेगा नहीं। तो ये सारी चीज़ें जो अच्छी हैं। थोड़े कुछ नेगेटिव फैक्टर हैं, मार्जिन्स थोड़े फ्लक्चुएट हो रहे हैं। हालांकि मैनेजमेंट ने भरोसा दिया कल बात करने पे कि वो मार्जिन्स 14-15% के आसपास मेंटेन कर पाएंगे। 11 से 16% की रेंज में जो मार्जिन्स थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते हैं, वो थोड़ी सी चिंता की बात हल्की सी हो सकती है, जो आगे स्टेबल होते हुए हम देखेंगे। नॉर्दर्न इंडिया पर फोकस है, मार्केट भी वही बड़ा है, पचहत्तर परसेंट बिजनेस इनका वही आसाम से, बिहार से, राजस्थान से आता है। तो ये सारा चीज़ है। थोड़े से वैल्यूएशंस मुझे लगता है हल्के से महंगे हैं, थोड़े और वैल्यूएशंस अट्रैक्टिव करते तो बढ़िया रहता। बारानवे के पी मल्टीपल पर स्टॉक थोड़ा सस्ता कम लगता है, ग्रोथ देगा ये बात सही है, ईवी बीटा बावन टाइम पर है। सो मुझे लगता है कि थोड़ा सा जो कंपनी की साइज़ है उसके हिसाब से थोड़े वैल्यूएशंस और हल्के रहते, थोड़ा और सस्ता दिया जाता। तो मैं आपको ये भी कहता कि लिस्टिंग गेन के लिए भी पैसा लगाइए, बन सकता है लिस्टिंग पे थोड़ा बहुत पैसा, ऐसा नहीं कि नहीं बन सकता, बट आप इस स्टॉक को पोर्टफोलियो में रखने के लिहाज से लगाइए। और ये पूरी स्पेस खाने पीने की, चाहे उसमें देवयानी हो, चाहे बर्गर किंग हो, चाहे जुबिलेंट फूड हो, आ, इन सब पर हम आ, डॉक्टर बैक्टर्स ये हो, हम इस पूरी स्पेस पर बहुत पॉजिटिव हैं। प्रताप स्नैक्स, मनपसंद, ये बहुत सारी कंपनियां ऐसी है जहां पर अच्छा एक्शन है। सो आई थिंक एक लॉन्ग टर्म के लिहाज से आप पैसा लगाइए, शॉर्ट टर्म में भी अगर लिस्टिंग पे बन जाए तो बढ़िया है, नहीं तो कोई बात नहीं, आप इस स्टॉक को पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। जी।
ओके, तो पैसा लगाइए, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है, थोड़ी वैल्यूएशंस महंगी है बट अदरवाइज पैसा लगाने की ही आपके लिए सलाह है। अच्छा ब्रांड है, अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन है, apply for long term. Medanta या ग्लोबल हेल्थ जो कंपनी का नाम है, इस पर भी बात करेंगे 9 बजे, इस आईपीओ पर लेंगे अनिल जी की राय। आइए फिर आज जो बाकी स्टॉक्स हैं, खबरें हैं, नतीजे हैं, इस पर कर लेते हैं चर्चा। कुशल, अरमान, नुपुर और साथ ही आशीष हमारे साथ तैयार हैं। कुशल, मॉर्निंग बताएं ट्रिगर्स और बाकी जो आईपीओ के अपडेट्स हैं।
मॉर्निंग दीपा, ट्रिगर्स के लिहाज से Nifty से तीन कंपनियां HDFC limited, Hero MotoCorp और साथ ही अदानी एंटरप्राइजेज अपने नंबर्स डिक्लेयर करेंगी। एफएनओ स्पेस से छह कंपनियां हैं, Amara Raja batteries, Coromandel international, HPCL, Rain industries, SRF limited और साथ ही वोडाफोन आइडिया के भी आज नंबर्स आने वाले हैं। कैश सेगमेंट में कुछ चुनिंदा नाम बता देता हूं, लंबी लिस्ट है, bank of India, blue star, साथ ही जीएमएम फॉडलर, जेके लक्ष्मी सीमेंट जैसे स्टॉक्स पर आपको नजर रखनी है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी आज sixth round of commercial coal mines auction launch करती हुई नजर आएंगी। साथ ही आरबीआई एमपीसी की एडिशनल बैठक भी आज के सत्र में ही होगी। पीरामल फार्मा, इस पर भी नजर रखिए, यहाँ पर ये शेयर, इनके जो शेयर्स हैं वो टी ग्रुप से ट्रांसफर होकर बी ग्रुप में आते हुए दिखेंगे। एसपी अपैरल्स और साथ ही इंटरनेशनल कन्वेयर्स, इन दोनों कंपनियों का बायबैक आज से खुलता हुआ नजर आएगा, तो यहां पर भी नजर रखिए। प्राइस बैंड रिवीजन है पिरामल फार्मा में, जहां पर, पर जो सर्किट है वो पाँच परसेंट से बढ़ाकर अब बीस परसेंट कर दिया गया है और साथ ही मैंगलोर केमिकल्स और ग्लॉस्टर यहां पर बीस परसेंट से घटाकर दस परसेंट का प्राइस बैंड है। एक्स डेट है, काफ़ी सारे इंटरिम डिविडेंड दिए थे जिसमें डाबर, कोफोर्ज, लॉरस लैब्स और साथ ही नवीन फ्लोराइन जैसे स्टॉक शामिल हैं। एक अमेलगमेशन है Apollo Tricoat, APL Apollo tubes और श्री लक्ष्मी मेटल उद्योग का, उसकी भी एक्स डेट है। और ग्लोबल इवेंट के लिहाज से जापान के बाजारों में आज छुट्टी है और बैंक ऑफ इंग्लैंड की पॉलिसी भी आज ही आएगी।
हम्म, तो कई सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं जहां पर रखनी है आपको नजर। अरमान, मॉर्निंग बताएं आपके पास क्या अपडेट्स और नतीजे हैं?
जी, आईपीओ अपडेट्स हैं, चार आईपीओ के अपडेट्स हैं, जिसमें सबसे पहला ग्लोबल हेल्थ लिमिटेड जो आईपीओ आज से खुलने वाला है और ये सात नवंबर तक खुला रहेगा। इसका प्राइस बैंड अगर आप देखेंगे तीन सौ उन्नीस से तीन सौ छत्तीस है। इशू इशू साइज़ लगभग दो हज़ार दो सौ करोड़ का है और कंपनी ने एंकर बुक के जरिए छह सौ बासठ करोड़ जो है छह सौ बासठ करोड़ रुपए जुटाए हैं, जिसमें government of Singapore, monetary authority, Nomura जैसे ना आदि जैसे नाम है जो एंकर बुक में आए हैं। बीकाजी फूड्स इंटरनेशनल, उसका भी आईपीओ आज ही खुलने वाला है और सात नवंबर को ये भी बंद होगा। प्राइस बैंड दो सौ पचासी से तीन सौ रुपये का है और अगर आप इशू साइज देखेंगे आठ सौ इक्यावन करोड़ का है, जो कि पूरा का पूरा ओएफएस है। और कंपनी ने अपने एंकर बुक के जरिए अगर आप देखेंगे दो सौ बासठ करोड़ रुपए जुटाए हैं, जिसमें आपको Nomura, BlackRock, Goldman, Morgan Stanley, government of Singapore आदि जैसे कई सारे नाम हैं जो इसमें होते हुए दिखेंगे।
डीसीएक्स सिस्टम जिसमें आईपीओ खत्म हो चुका है इनका, और अगर आप फाइनल अपडेट देखेंगे बढ़िया सब्सक्रिप्शन मिलता हुआ दिखा है इनको, 70 टाइम्स जो है इनको सब्सक्रिप्शन मिलता हुआ दिखा है, जिसमें रिटेल का हिस्सा 62 टाइम्स, एनआईआई का हिस्सा लगभग 44 टाइम्स और क्यूआई भी लगभग 84 टाइम्स बढ़ता हुआ दिखा है। फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस आज इनका डे टू है। अगर आप डे वन का अपडेट देखेंगे तो वहां पर सुस्त रिस्पॉन्स आता हुआ दिखा है, लगभग 12% जो है ओवरऑल सब्सक्रिप्शन मिला है, रिटेल का हिस्सा लगभग 14% आया है। अब नतीजों पर आ जाते हैं। नतीजों में सबसे पहले दालमिया भारत पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो इनके नतीजे जो हैं वो हमारे अनुमान से थोड़े कमजोर आते हुए दिखे हैं। आय तो हालांकि 15% बढ़ी है, पर मार्जिन्स 21.8% से घटकर 12.7% पर आए हैं। अनुमान जो था वो 13.5% का था और यहाँ पर भी वही सेम रीजन है, जो पावर एंड फ्यूल कॉस्ट है वो काफ़ी बढ़कर आई है, 19.7% से बढ़कर 30% पर आती हुई दिखी और कंपनी ने चार रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड भी दिया है। एम एंड एम फाइनेंस जो हमारा अनुमान था उससे कमजोर नतीजे आए हैं। एनआई तो आपको दिखेगी लगभग फ्लैट है, 0.3% की आपको बढ़ोतरी है। जो निम्स आए हैं क्यू क्यू अगर आप देखेंगे तो 8.2% से घटकर 7.5% पर आते हुए दिखे हैं। मनाली पेट्रो अगर देखेंगे नतीजे वहां पर भी कमजोर आते हुए दिख रहे हैं। आय लगभग 34% बढ़ी है और मार्जिन्स में भारी कट आता हुआ दिखा है, 36% से घटकर सिर्फ 6% पर आते हुए दिखे हैं। और अंत में अगर त्रिवेणी टरबाइन पर अगर आप देखेंगे तो वहां पर नतीजे मिक्स सेट आपको दिख रहे हैं। आय तो लगभग 42% बढ़कर आई है, मार्जिन्स में यहाँ पर थोड़ा बहुत कट देखा गया है, 22% से घटकर 19% पर आते हुए दिखे हैं। और कंपनी ने 190 करोड़ के शेयर बायबैक के लिए जो है उन्होंने दिया है कितने का वो बायबैक करेंगे, 350 रुपए प्रति शेयर के भाव पर जो है ये बायबैक किया जाएगा और ये टेंडर रूट के जरिए होगा।
ओके, तो ये है आपके लिए नतीजे और साथ ही आईपीओ अपडेट्स भी। नुपुर मॉर्निंग बताएं आपके पास कौन से नतीजे हैं?
गुड मॉर्निंग। सबसे पहले नेलकास, जहाँ क्वार्टर टू का परफॉर्मेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग था कंपनी का। कंपनी की जो आई है वो 38% से इस बार बढ़कर आई है। कामकाजी मुनाफा भी देखे तो 14 करोड़ से बढ़कर वो 27 करोड़ होता दिखा और मार्जिन में भी 200 बेसिस पॉइंट का इंप्रूवमेंट है, 6% से अब बढ़कर 8% दिखे क्वार्टर टू में। एमटार टेक्नोलॉजी के देखे तो वहाँ भी जो कंपनी की आय है वो 38% से बढ़कर आई है, लेकिन मार्जिन्स में काफ़ी बड़ा इंपैक्ट है, 32 से कम होकर इस बार 28% के आसपास आते दिखे। यूएफओ मूवीज़ यहाँ पे देखें तो कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि जो आय है वो 26% से बढ़कर 107 करोड़ के आसपास आई है। जो मुनाफा है इस बार कंपनी पिछले साल घाटा था तो अब मुनाफे में आ चुकी है। कामकाजी लेवल पे 2 करोड़ का मुनाफा किया है इस बार कंपनी ने और पिछली बार 28 करोड़ का लॉस था बॉटम लाइन पे, वो अब सुधर कर 9 करोड़ रह गया है। आंध्रा पेपर्स पेपर कंपनीज के नतीजे काफ़ी स्ट्रॉन्ग आते दिखे हैं इस क्वार्टर में और जो यहाँ पर भी देखें तो रेवेन्यूज जो है वो 39% से इस बार बढ़कर आए। जो मार्जिन है वो 10% से बढ़कर 30% होते दिखे और जो मुनाफा है वो भी 19 करोड़ से बढ़कर एक तेरह करोड़ के आसपास आते दिखा है। ई I H limited का देखें क्वार्टर टू परफॉर्मेंस तो वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है क्योंकि कंपनी की जो आय है वो 75 परसेंट से इस बार ऊपर है। पिछले साल सात करोड़ का लॉस था एबिटा लेवल पर, लेकिन वो अब प्रॉफिट में आते दिखा 85 करोड़ का मार्जिन रहे 21 परसेंट के और बॉटम लाइन पे भी कंपनी ने इस बार 26 करोड़ का प्रॉफिट किया है। केएसबी की बात करें तो यहाँ भी क्वार्टर टू परफॉर्मेंस का, काफ़ी स्टेबल आते दिखा। कंपनी की जो आय है वो 17 परसेंट से इस बार बढ़कर आई है और जो मार्जिन है वो भी 13 परसेंट के आसपास के रहे। JK paper very strong performance यहाँ पे आती दिखी है। कंपनी की जो आय है वो 74 परसेंट से बढ़कर आई है। कामकाजी मुनाफा भी देखें तो पिछले बार 220 करोड़ का था, वो अब बढ़कर 540 करोड़ होता दिखा। मार्जिन में काफ़ी स्ट्रॉन्ग उछाल है, 23 से बढ़कर इस बार 32 परसेंट के आसपास आते दिखे। और लास्ट में जिंदाल स्टेनलेस, जहाँ पे कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो कमज़ोर आती दिखी। कंपनी की जो आय है वो साढ़े ग्यारह परसेंट से बढ़ी है, लेकिन जो कामकाजी मुनाफा है वो आधा होता नजर आया और जो मार्जिन है वो भी पंद्रह से कम होकर साढ़े छः परसेंट रह गए।
ओके, तो ये है आपके लिए सारे के सारे नतीजे, इन सब पर रिएक्शन आएगा, एक्सपर्ट से भी इन पर राय लेंगे चार्ट्स पर। बट आइए जो खबरें हैं आज की वो भी एक बार जान लें। कुशल बताएं कौन सी खबरें हैं आज की?
बिल्कुल, तो क्विकली तीन खबरें हैं मेरे पास, जिसमें पहला तो है फर्टिलाइजर शेयरों पर आज नज़र रखनी है। यहाँ पर केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया जी का बयान आता हुआ दिखा है कि सरकार जो है खाद पर रिकॉर्ड एफ वाई ट्वेंटी थ्री के लिए सब्सिडी देने वाली है। 2.25 लाख करोड़ की सब्सिडी है। पिछले साल ये आंकड़ा 1.5 लाख करोड़ का था और अगले छः महीने तक खाद की कीमतों में कोई भी बदलाव नहीं होगा, ऐसा उन्होंने बताया है। और 2025 से यूरिया इंपोर्ट की आवश्यकता नहीं होगी, ऐसा अपडेट है। जय कॉर्प, यहाँ पर चेयरमैन आनंद जैन पर सेबी ने एक साल का बैन लगाया है और साथ ही एक साल तक पब्लिक इशू से रकम जुटाने पर यह रोक लगाई गई है। और अंत में एक प्रमोटर एक्शन है धामपुर बायो ऑर्गेनिक्स पर। यहाँ पर प्रमोटर ग्रुप शुद्ध एडिबल प्रोडक्ट्स ने कंपनी में लगभग 1.2 लाख शेयरों की खरीदारी की है और इक्विटी इनकी 16.23% से बढ़कर 16.41% हो गई है। 31 अक्टूबर को ओपन मार्केट के जरिए ये ट्रांजैक्शन किया गया था।
ओके, तो ये है आपके लिए ढेरों खबरें और रिजल्ट्स, बट रिपोर्ट्स क्या कह रही हैं आज ब्रोकरेजेस की, ये भी जान लेते हैं। एफआईआर मॉर्निंग आशीष, बताएं क्या कह रही हैं आज की रिपोर्ट्स?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। डालमिया भारत के साथ शुरुआत करते हैं। देखिए यहाँ पर मैक्वारी ने आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है। पंद्रह सौ पचानवे की क्लोजिंग है, उन्नीस सौ ग्यारह रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। वहीं जेफरीज अगर आप देखें तो खरीदारी की राय को बरकरार रखे हुए हैं अठारह सौ पच्चीस रुपये के लक्ष्य के लिए। मान रहे कि इनका जो एबिटा है इसमें करीब करीब तैंतीस परसेंट की साल दर साल गिरावट देखने को मिली, लेकिन जो सीमेंट वॉल्यूम्स है यहाँ पर तेरह परसेंट का इजाफा देखने को मिला और इनके अनुमान से चार परसेंट ही कम है। साथ में ये भी कह रहे हैं कि जो रियलाइजेशन है वो खास तौर पर और जो कॉस्ट है वो ठीक ठाक यहाँ पर देखने को मिला। वहीं मॉर्गन स्टैनली देखिए तो ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखे हुए हैं अठारह सौ पचास रुपये के लक्ष्य के लिए। एमएनएम फाइनेंस यहाँ पर भी नजर रखनी है, बैंक ऑफ अमेरिका खरीदारी की राय को बरकरार रखे, एक सौ चौरानवे की क्लोजिंग है, दो सौ पैंतालीस रुपए का इन्होंने लक्ष्य दिया है। और ये मान रहे हैं कि जो प्रोविजंस घटे हैं इसके चलते मुनाफे में एक अच्छा जंप यहाँ पर देखने को मिला। हालांकि नेट इंटरेस्ट इनकम और प्री प्रोविजनिंग ऑपरेटिंग प्रॉफिट के लिहाज से देखें तो इनके अनुमान से कम है नतीजे। जेफरीज ने अंडर परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है एक सौ पचपन के लक्ष्य के लिए। मॉर्गन स्टैनली ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखे हैं, दो सौ पच्चीस रुपए का लक्ष्य दिया है। वहीं मैक्वायरी अगर आप देखें तो न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखे हैं दो सौ रुपए के लक्ष्य के लिए। टीवीएस मोटर्स यहाँ पर इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है मॉर्गन स्टैनली की तरफ से, जहां पर अंडरवेट की रेटिंग को अब इन्होंने अपग्रेड कर कर इक्वल वेट की रेटिंग दी है। और लक्ष्य में अगर आप देखें तो बड़ा एडजस्टमेंट किया है, मार्केट के साथ स्टॉक में बड़ी तेजी आई, इसके लिए अब पाँच सौ पैंतीस से व्यू को बदलकर ग्यारह सौ छह कर दिया है। हालांकि अभी भी पीछे ही चल रहे हैं क्योंकि ग्यारह सौ पंद्रह पर इसकी क्लोजिंग है। वहीं मैक्वायरी अगर आप देखें तो आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखे हैं ग्यारह सौ अठहत्तर रुपए के लक्ष्य के लिए। आयशर मोटर्स पर मॉर्गन स्टैनली की तरफ से आ गया है डाउनग्रेड, पहले ओवरवेट की राय थी, अब इक्वल वेट की रेटिंग है और लक्ष्य इन्होंने तीन हज़ार छह सौ चार से बढ़ाकर चार हज़ार पैंसठ कर दिया है। वहीं नोमुरा अगर आप देखें तो न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखे हुए तीन हज़ार चौरानवे रुपए के लक्ष्य के लिए। बजाज ऑटो यहाँ पर मॉर्गन स्टैनली ने रेटिंग को अपग्रेड कर दिया, पहले इक्वल वेट की राय थी, अब ओवरवेट की रेटिंग दे रहे हैं। तीन हज़ार नौ सौ छप्पन से लक्ष्य को बढ़ाकर चार हज़ार तीन सौ नौ कर दिया है, तीन हज़ार सात सौ सैंतीस की क्लोजिंग है। और अंत में कजारिया सेरेमिक्स यहाँ पर भी नजर रखनी है क्योंकि एचएसबीसी की तरफ से रिपोर्ट है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, लेकिन जो लक्ष्य है वो बारह सौ पचास से काट कर बारह सौ पच्चीस कर दिया है, हालांकि एक हज़ार अड़सठ की क्लोजिंग है।
ओके, तो ये है सारी की सारी रिपोर्ट्स जिन पर आज दिखेगा भरपूर एक्शन। बढ़ाते हैं एक्शन को आगे। एक्सपर्ट्स का दमदार पैनल है हमारे साथ तैयार। आइए करते हैं स्वागत पिक ऑफ द डे के साथ। कुणाल जी सुप्रभात, बताएं सर, शुरुआत करें आज पिक ऑफ द डे.
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी आपको तो चैन की नींद आई होगी कल। अनिल जी, अनिल जी हमसे पूछिए।
बिल्कुल, आप मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि सुबह ही देखो सीधा सीधा, रात भर क्यों आप।
अनिल जी जो लोग पॉवल साहब को देख रहे थे रात में, उनके प्रति कुछ
जी जी जी
अनिल जी, पॉवल साहब के पीड़ितों के प्रति कुछ सहानुभूति प्रकट कीजिए अनिल जी।
बिल्कुल। देखिए ऐसा है कि जितना गिरना चाहिए उतना तो गिरा नहीं पाए डाउ को, ऊपर से डाउ फ्यूचर हरे निशान में है। अब अगर आपको मैं सिंपल सी चीज़ बताऊं, सत्रह हज़ार आठ सौ पैंतीस, सत्रह हज़ार नौ सौ की रेंज में आ जाए तो किसी के इनविटेशन का इंतज़ार मत कीजिए, खरीदने का मौका है। सिंपल, डरिए मत, घबराइए मत, चलो कॉन्फिडेंस दे दिया और बाकी तो आपकी ग्रीन जैकेट सारा काम कर देगी। आप बहुत बड़े कंफ्यूजिंग सिग्नल आज दे रहे हैं आप, लाल और ग्रीन का कॉम्बिनेशन कम, कम ही देखने को मिलता है कुणाल जी।
अनिल जी रात के अगर दो बजे सोया जाए तो अनिल जी यही सब होता है सवेरे। अनिल जी
<laughs> ठीक बात है, बताएं सर।
अनिल जी मेरी भी खरीदारी की राय है और अनिल जी खरीदना है पॉलीकैब को। पॉलीकैब का चार्ट मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है और कल हमने देखा कि एक अच्छा मूव आता हुआ दिखा है, स्टॉक लगातार बाजार को आउट परफॉर्म कर रहा है। तो आज अगर शुरुआती ट्रेड में नीचे के लेवल्स पर मिल जाए तो बाय करें, 2750 पर स्टॉप लॉस रख लें, 2900 का 2900 का पहला टारगेट होगा। तो पॉलीकैब में मेरी खरीदारी कराए।
ओके, पॉलीकैब है वो स्टॉक्स जहां पर खरीदारी करने की राय आपके लिए कुणाल जी की तरफ से परफेक्ट पहली पिक यहां पर आती हुई। आ, साथ ही किरण जी से भी ले लें उनकी पसंद का शेयर। किरण जी सुप्रभात।
अनिल जी सुप्रभात, Deep very good morning. Anil ji मेरा नोटा रहेगा, गैप बड़े गैप से खुल रहा है, कहाँ पे खुलेगा, कैसे पैन आउट होगा, ये देख के फिर मैं पिक्स देना पसंद करूंगा।
कोई बात नहीं सर, नोटा का भरपूर इस्तेमाल करें। सिमी जी गुड मॉर्निंग, बताएं आप।
Very good morning Anil ji. मेरे तरफ से मैं एक शिपिंग कंपनी आज देना चाहूँगी खरीदारी करने के लिए। एक तो मार्केट आज नीचे खुल सकता है, खुलेगा ज़रूर, गैप डाउन होगा। और मुझे जी शिपिंग बहुत अच्छा लग रहा है, बाकी सारे शिपिंग कंपनीज चल गया है और ये चला नहीं है, तो मुझे लगता है कि ये अब चल सकता है। फिर 555, 552 मेरे लिए एक सपोर्ट रेंज है, अगर ये थोड़ा सा नीचे खुलता है तो उस रेंज के आसपास खरीदने का सलाह होगा। 542 का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ खरीदने का सलाह है। 582 का पहला टारगेट, 595 का दूसरा टारगेट और 610 का तीसरा टारगेट के लिए जी शिपिंग को खरीद कर चलने का सलाह होगा।
Okay, Great Eastern Shipping, G Shipping यहाँ पर कैश मार्केट का स्टॉक खरीदारी की राय सिमी जी की तरफ से। सुमित जी की भी राय जान ली जाए। सुमित जी सुप्रभात, बताएं sir pick of the day.
Good morning Anil ji, good morning Anil ji. Pick of the day के तौर पे बाटा को सिलेक्ट करना चाहिए। बाटा के अंदर लास्ट तीन दिनों में लोअर लेवल से एक अच्छा बाउंस ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा है। कल स्टॉक 200 डीएमए के पास क्लोज हुआ है, तो ये मूव यहाँ से कंटिन्यू करना चाहिए। बाटा के अंदर यहाँ से मेरे को लग रहा है कि उन्नीस सौ रुपए का इसका पहला टारगेट बनेगा, 1920 का इसका दूसरा टारगेट बनेगा, 1820 इसके अंदर नीचे में सपोर्ट है, तो 1820 के स्टॉप लॉस से बाटा में सीएमपी पे खरीदारी करें या कोई भी डिप आता है तो खरीदारी करके चल सकते हैं 1900 से 1920 के टारगेट्स के लिए।
सुमित जी आप भी घर पे दिख रहे हैं, ऑफिस में नहीं आज, क्यों?
<laughs> अनिल जी मैं भी घर से हूँ, थोड़ा सा थोड़ा सा तबीयत डाउन था, इस चक्कर में घर से काम कर रहा हूँ।
ओह अच्छा अच्छा, चलिए ध्यान रखिए। मुझे लगा कहीं आपके ऑफिस में थ्री डे वीक तो नहीं हो गया, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे काम करो, थर्सडे थर्सडे फ्राइडे थोड़ा वर्क फ्रॉम होम, आधा आधा दिन काइंड ऑफ। चलिए तबीयत का ध्यान रखें, मौसम बदल रहा है तो थोड़ा नहीं हो रही है। आइए पालिया साहब भी हमारे साथ हैं तैयार। पालिया साहब सुप्रभात, बताएं सर आपका pick of the day.
पालिया साहब आप म्यूट है, जरा अनम्यूट हो जाएं।
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu ji, good morning everyone. So pick of the day रहेगा आईटीसी। आईटीसी में काफी स्टेबल एक यहाँ पे प्राइस एक्शन यहाँ पे बनते हुए दिखा है। जिस तरीके से स्टॉक में एक साइडवेज करेक्शन के बाद एक यहाँ पे वापस से अप ट्रेंड बनते हुए दिखा है। पिछले दो सेशन से देखें तो एक अच्छी बाइंग इंटरेस्ट यहाँ पे बना है। हमें लगता है आईटीसी को यहाँ पे बाय करना चाहिए। हालांकि मार्केट अगर गैप डाउन भी होते हैं तो हम सजेस्ट करेंगे थोड़ा अगर नीचे भी मिलता है तो इसको बाय किया जा सकता है। 346 के आसपास के स्टॉप लॉस रखेंगे और अपसाइड में हमें लगता है 365, 370 तक के अप मूव यहाँ पे आईटीसी में आते हुए दिख सकती है, तो आईटीसी बाय करने की सलाह रहेगी।
ओके, तो आईटीसी में करें खरीदारी। ये है वो स्टॉक जो आमतौर पर कमजोरी के दिन बड़ा काम आता है। तो पालिया साहब ने एकदम सही समझा कि आज जब मार्केट कमजोर खुलने के लिए तैयार है तो फिर सपोर्ट देगा कौन, तो क्या आईटीसी ये काम कर सकता है, देखना होगा। आइए सेठी साहब से करते हैं मुलाकात। सेठी साहब बताएं sir, pick of the day, good morning.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, कल दोपहर के शो में जब मैं जुड़ा था मैंने कहा था कि आज शाम की, मतलब कल शाम को फेड की जो मीटिंग है वो शांति से निकल जाए तब बाजार में अच्छा रहेगा। बट शांति तो उनके बस में भी नहीं है, तो इवेंट तो निकल गया बट टर्बुलेंस के साथ वो इवेंट निकला है। तो मुझे लगता है we are down but not out. तो ये जो टर्बुलेंस या जो गैप डाउन होगा बाजार, उसमें अच्छी क्वालिटी के स्टॉक्स में खरीदारी करने का मौका ढूंढना चाहिए। मुझे लगता है we should be headed for a bounce. आज ही मुझे लगता है लेटर हाफ में बाउंस होना चाहिए बाजार में। तो अनिल जी, खरीदारी करने की सलाह है, जो मेरा स्टॉक रहेगा आज का, टाटा मोटर्स में खरीदारी करनी है। पिछले दो तीन दिनों से मैंने टाटा मोटर्स डीवीआर रिकमेंड किया, उसमें बहुत ही जबरदस्त तेजी बनी है। मुझे लगता है टाटा मोटर्स ने भी वैसे अच्छा किया, कंपेरेटिवली थोड़ा अंडर परफॉर्मेंस रहा, बट ये स्टॉक भी आज जब गैप डाउन खुलता है मुझे लगता है अगर एक अच्छी गैप से खुले वीकनेस के साथ तो वहां पे बिल्कुल खरीदारी करने के मौके ढूंढने चाहिए। मेरा इसमें आज का टारगेट रहेगा चार सौ तीस रुपए।
430 के टारगेट के लिए टाटा मोटर्स में करें खरीदारी। ये है पिक सेठी साहब की तरफ से। सेठी साहब, इसके अलावा और कौन से स्टॉक्स हैं रडार पर?
अनिल जी, जो मजबूत क्वालिटी के स्टॉक्स है, जो आज की जो वीक ओपनिंग है उस पर खरीदारी करने की सलाह रहेगी। जो दूसरा स्टॉक है वो है इंडियन होटल्स। मैं होटल सेक्टर पे बुलिश रहा हूं। मैंने हाल कल भी लेमन ट्री होटल्स को रिकमेंड किया, फिर कुछ दिन पहले ताज जीवी के रिकमेंड किया, और कल बाजार बंद होने के बाद ईस्ट इंडिया होटल्स के नतीजे आए, नतीजे बेहद ही तोड़फोड़ थे। मुझे लगता है होटल सेक्टर अच्छा करेगा, तो इंडियन होटल्स में भी जो गिरावट है उसमें खरीदारी करने के मौके हैं। इसमें मेरा आज का टारगेट रहेगा तीन सौ पचपन का। फिर दीपक नाइट्राइट, जो कि एक बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी की केमिकल्स वाली कंपनी है, ये भी एक स्ट्रॉन्ग स्टॉक है और आज की गिरावट में इसमें भी खरीदारी करने के मौके ढूंढने चाहिए। तेईस सौ सत्तर का टारगेट। चौथा stock again travel tourism sector से आशु जी का फेवरेट, आपका फेवरेट डेल्टा कॉर्प पे खरीदारी करने की सलाह है। दो सौ पच्चीस, दो सौ सत्ताईस के टारगेट, गैप डाउन में नीचे मिलेगा तो और अच्छा है।
और finally Hindustan Aeronautics Limited defence sector पे बुलिश हूँ, सरकार का अच्छा खासा फोकस रहा है। ये स्टॉक भी कल भी थोड़ा करेक्ट हुआ, आज के वीकनेस में और करेक्ट हो सकता है। मुझे लगता है वहां पे इसमें भी खरीदारी करें पच्चीस सौ पच्चीस के टारगेट के लिए।
ओके, तो यह है आपके लिए आ, कुछ बेहतरीन पिक्स सेठी साहब की तरफ से। घबराना नहीं है, अच्छे स्टॉक्स निचले स्तरों पर मिले तो खरीदारी करके चल सकते हैं और सारे वायदा कारोबार के स्टॉक्स हैं, तो सेठी साहब का भरोसा बाजार पर बरकरार है। आइए करते हैं शुरुआत फर्स्ट ट्रेड की, पहले हेडलाइंस।